गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग 50 महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है इस इस वीडियो में सभी प्रश्न इतना महत्वपूर्ण है जो हूबहू क्वेश्चन परीक्षा में पूछा गया है, वही क्वेश्चन आप लोग के सामने ले गया है, विभिन्न परीक्षाओं में पूछा गया है। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कौन था? ऑप्शन है राजपूत काल, गुप्त काल, मौर्य काल और चोल काल। तो भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग गुप्त काल को कहा गया है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। इसमें ऑप्शन शो भी किया गया है, देखिए गुप्त काल हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाबी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? पंजाबी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? ऑप्शन है सिंधी, देवनागरी, गुरुमुखी या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए पंजाबी भाषा जो है वो गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व कौन है? सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु यहाँ बात किया गया है तो धातु हो जाएगा, आप लोग सभी जान रहा है, एल्यूमिनियम, लोहा, सिलिकॉन, ऑक्सीजन। कौन सा होगा? सो आंसर में देखते हैं, इसका आंसर होगा ऑक्सीजन। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व ऑक्सीजन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम क्या है? विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन है? ऑप्शन है नैपाल, नरेंद्रपाल, देवपाल और धर्मपाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है धर्मपाल। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, गरीबी हटाओ का नारा के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? यानी कि गरीबी हटाओ के नारे किसने दिए थे? इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या फिर मोतीलाल नेहरू। इस प्रश्न का सही उत्तर है इंदिरा गांधी। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, भारत के सन परीक्षा और लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? सन परीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान होता है भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, क्वेश्चन नंबर, नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध था? नालंदा विश्वविद्यालय जो था वो कह रहा है किस लिए विश्व प्रसिद्ध था? तो बौद्ध धर्म दर्शन के लिए। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं कि अंडा देने वाला स्तनधारी कौन है? अंडा देने वाला स्तनधारी सभी को मालूम होगा, स्तनधारी जो रहता है वो बच्चा देता है, लेकिन अंडा देने वाला स्तनधारी जो है वो प्लेट प्लेटिपस हो जाएगा। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, भार के अनुपात में जल एवं हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात कितना है? जल का जो रासायनिक सूत्र होता है एच टू ओ, इसमें यही बोल रहा है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना है, एक अनुपात आठ, हाइड्रोजन का एक और ऑक्सीजन का आठ, इसी रेशियो में रहता है जल। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं, माउंट आबू का दिलवाड़ा मंदिर किसको समर्पित है? माउंट आबू का जो दिलवाड़ा मंदिर है वो किसको समर्पित है? जैन तीर्थंकर को, यानी कि जैन धर्म से। माउंट आबू राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा का कितना प्रतिशत पूर्ति कोयले से होती है? 67% ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। वाणिज्यिक ऊर्जा के लिए कोयला से 67% ऊर्जा मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं कि कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत शैवाल हो जाएगा। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, शैवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास की प्रक्रिया में मनुष्य का निकटतम प्राणी कौन है? विकास जो हुआ है मनुष्य का, उसका निकटतम प्राणी कौन है? बंदर, गाय, हिरन या बाघ? इस प्रश्न का सही उत्तर बंदर होगा, option A. Next question, Bharat में दुग्ध उत्पादन में अग्रणी राज्य, दूध के उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अब हम लोग पेन का थोड़ा कलर कर लेते हैं रेड और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में लुप्त हुआ जंतु कौन है? हाल ही में लुप्त हुआ जंतु डायनासोर हो जाएगा, ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह का वीडियो आप लोग को सिर्फ इसी चैनल पर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि कौन एक स्थल रुद्ध देश है? स्थल रुद्ध देश, इसका मतलब हुआ कि कौन सा ऐसा देश है जिसका एक भी तरफ पानी नहीं है, सिर्फ स्थल होना चाहिए। तो स्थल रुद्ध जो है वो तजाकिस्तान हो जाएगा, ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं, अग्निगृह किस धर्म का पूजा स्थल है? अग्निगृह जो है वो किस धर्म का पूजा स्थल है? पारसी धर्म का हो जाएगा, ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। सो आंसर करके देख लेते हैं, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ गए हैं हम लोग कि कौन सी रूपांतरित चट्टान है? यहाँ पर रूपांतरित चट्टान की बात किया है तो नीस हो जाएगा, ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन सो में देखिए निस है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं कि भारतीय संविधान को अपनाया गया, भारतीय संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया? ऑप्शन है ब्रिटिश संसद द्वारा, भारतीय संसद द्वारा, संविधान सभा द्वारा या फिर गवर्नर जनरल द्वारा। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया, ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि विश्व पृथ्वी पृथ्वी दिवस किस दिन मनाया जाता है? पृथ्वी दिवस जो है 22 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं, त्रिपुरा संकट की समाधि के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? त्रिपुरा संकट की समाधि के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? राजेंद्र प्रसाद को हो जाएगा। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं कि किसी परमाणु के गुण किस पर निर्भर करता है? परमाणु के जो गुण है तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास या इलेक्ट्रॉनिक संरचना पर निर्भर करता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि वह ऋण पत्र जिसके धन वापसी की समय सीमा निश्चित हो उसे क्या कहा जाता है? कह रहा है कि वैसा पत्र जिसमें धन की वापसी हो जाए उसकी समय सीमा निश्चित होती है उसे क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा शोधनीय पत्र। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि कौन एक यौगिक है? यौगिक है जो दो तत्व से मिलकर बनता है और तत्व एक निश्चित अनुपात में होना चाहिए। तो कौन यौगिक है? अमोनिया हो जाएगा, चूंकि अमोनिया का रासायनिक सूत्र एन एच थ्री होता है जो कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से मिलकर बना हो। लेकिन पारा के यहाँ पर बात किया जाए, ऑप्शन ए में पारा है, एच जी, ये सिर्फ एक ही तत्व है। नेक्स्ट है ओजोन, ई वी ओ थ्री, इसका रासायनिक सूत्र होता है, एक ही है। और वायु हवा है, सभी को पता होगा, वायु एक मिश्रण है न कि यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीम ने हाल ही में एक हजार शतक पूरे कर लिए हैं? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा ऑप्शन डी इस प्रश्न का। ऑस्ट्रेलिया ने एक हजार शतक पूरे कर लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि विश्व के कुल भूभाग के लगभग कितने भाग पर घास भूमियों का विस्तार पाया जाता है? जो विश्व का कुल भूमि है उस कितना भाग पर पाया जाता है घास भूमि? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा एक बटे पाँच, पांचवें भाग पर पाया जाता है घास भूमि कुल भूमि का। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि मेवाड़ से युद्ध तथा चित्तौड़ की संधि किसके शासनकाल की महत्वपूर्ण उपलब्धि है? इस प्रश्न का सही उत्तर जहांगीर हो जाएगा, ऑप्शन डी। जहांगीर के समय में ही मेवाड़ का युद्ध और चित्तौड़ की संधि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं, किस प्राकृतिक प्रदेश में गर्मी की ऋतु में सूर्य कभी अस्त नहीं होता है? कौन सा ऐसा प्रदेश है जहां गर्मी के मौसम में सूर्य कभी अस्त यानी कि डूबता नहीं है? इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा टुंड्रा प्रदेश, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष उपभोक्ता के अधिकारों एवं सुरक्षा के लिए सिद्धांत निर्धारित किए?
उन्नीस सौ पचासी में, ऑप्शन सी। उन्नीस सौ पचासी में उपभोक्ता के अधिकारों एवं सुरक्षा के लिए सिद्धांत निर्धारित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन करने वाले हैं कि कौन एक अस्थायी कण है? कौन एक अस्थायी कण? अस्थायी के मतलब हुआ कि जो कभी बदलता नहीं है, न्यूट्रॉन, ऑप्शन सी। न्यूट्रॉन आवेशहीन कण भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग आने वाले हैं कि अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग के सदस्य कितने थे? अंतरिम सरकार जो बना था उसमें मुस्लिम लीग के नौ सदस्य शामिल था। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि I M A C क्या है? तो I M A C एक प्रकार का मशीन है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या है? मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग प्रमस्तिष्क, ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होता है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टिबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? टिबिया नामक हड्डी टांग में पाई जाती है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किल, किलो पावर प्रोजेक्ट किसके द्वारा शुरू किया गया? किलो पावर प्रोजेक्ट जो है वो नासा के द्वारा शुरू किया गया, ऑप्शन सी। और नासा जो है वो अमेरिका का अंतरिक्ष एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं कि यूरोप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बंदरगाह रोटरडम किस देश में स्थित है? यूरोप का सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह रोटरडम जो है वो नीदरलैंड का हो जाएगा। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। हम लोग फटाफट प्रश्न को करते जा रहे हैं, लेकिन आप लोग हो सकता है सब्सक्राइब फटाफट नहीं कर रहे होंगे, इसलिए इस बॉक्स में सब्सक्राइब लिख रहे हैं, इसे जरूर करें। और वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो इसे आगे फॉरवर्ड यानी कि शेयर भी करें। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि व्यावसायिक बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? कॉमर्शियल जो बैंक है उसका नेशनलाइज राष्ट्रीयकरण कब किया गया? सन उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। बिना समय गवाए हुए बहुत सारे प्रश्न हम लोग करने जा रहे हैं। पीतल में कौन सी धातुएं पाई जाती है? सबको मालूम होगा पीतल जो है, पीतल में कॉपर प्लस जिंक, कॉपर को कास, कॉपर और जिंक को जस्ता भी कहते हैं, यानी कि कॉपर को तांबा भी कहा जाता है, तांबा और जिंक यानी कि तांबा और जस्ता, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं कि बाराबाती स्टेडियम कहाँ स्थित है? बाराबाती स्टेडियम कटक में हो जाएगा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट करते हैं कि कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? पुरंदर दास को।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं कि हरित क्रांति का सर्वाधिक निराशाजनक परिणाम किस फसल में देखने को मिला? तो निराशाजनक परिणाम जो हुआ वो हरित क्रांति में, वो दलहन में मिला। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं कि द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस की लेखिका का क्या नाम है? द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस की लेखिका का क्या नाम है? किरण देसाई। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है, इसमें स्टार, स्टार लगा लो। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं कि कंप्यूटर में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर पैकेज कहेंगे, ऑप्शन सी। सॉफ्टवेयर प्रोग्राम भी देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है, ये नहीं होगा, बाजार में सॉफ्टवेयर पैकेज बिकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं व्यापक संविधान किस देश का है? तो अपना देश भारत का है। अपना देश भारत का सबसे अधिक व्यापक बड़ा संविधान और लिखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी अंतरराष्ट्रीय टेनिस खेल प्रतियोगिता घास के मैदान पर खेली जाती है? कौन सा ऐसा अंतर अंतरराष्ट्रीय टेनिस का खेल प्रतियोगिता है जो घास के मैदान पर खेला जाता है? विंबलडन हो जाएगा ऑप्शन सी, घास के मैदान पर खेला जाता है बाबू। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं कि ऑक्टोपस क्या है? ऑक्टोपस जो है एक प्रकार का मृदु कवची है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को एस से सब्सक्राइब और लाइक और शेयर, एस से शेयर भी आप लोग कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद। पूरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।